हेलो प्यारे बच्चों, स्वागत है आप सभी का एक नए वीडियो लेक्चर में। प्यारे बच्चों, आज अंग्रेजी की बे-, बेसिक क्लास शुरू कर रहे हैं, बेसिक जीरो लेवल से, जिसमें सबसे पहले आप पढ़ेंगे use of is am are. आप लोग को सिखाएंगे एकदम जीरो लेवल से, ठीक है। हिंदी को इंग्लिश बनाना, हिंदी की इंग्लिश बनाना, Hindi to English translation बनाना आप लोगों को एकदम बेसिक से सिखा रहे हैं। आप लोग वीडियो के अंत तक बने रहिएगा और जो नए बच्चे हैं लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें चैनल को अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, ठीक है। वीडियो के अंत तक जरूर बने रहें। <clears throat> पहला आपका देखिए यहाँ पे use of is am are, ये कब आएगा? जब हूँ है हूँ, ठीक है, हा ही हूँ है हूँ आता है। अगर हा आता है इसके लास्ट में, सेंटेंस के लास्ट में अगर हा आता है तो आप क्या करेंगे, is am are का प्रयोग आपको करना होगा, ठीक है। इससे पहले हम थोड़ा पर्सन समझ लेते हैं। फर्स्ट पर्सन, सेकंड पर्सन और थर्ड पर्सन क्या होता है। फर्स्ट पर्सन होता है आई और वी, ठीक है। आई और वी क्या होता है, फर्स्ट पर्सन होता है। सेकंड पर्सन क्या होता है, यू होता है, ठीक है। और थर्ड पर्सन क्या होता है, ही, सी, इट या कोई नाम या कोई एक वस्तु होता है। और दे, दे ये क्या होता है, प्लूरल में आते हैं, ये बहुवचन में आते हैं, ठीक है, ये बहुवचन में आते हैं। इसको आपको क्या करना है, तो फर्स्ट पर्सन क्या होते हैं, आई और वी होते हैं, ठीक है। आई मतलब मैं, वी मतलब हम लोग, यू सेकंड पर्सन तुम, और यू प्लूरल जब आएगा तो तुम या यानी कि आप लोग, मतलब प्लूरल में चला जाएगा। Third person he she it और दे, दे मतलब वे लोग, ही सी इट जानते हो, वह वह, और निर्जीव के लिए, मौसम के लिए, और कोई नाम हो, ठीक है, तो ये थर्ड पर्सन में आते हैं, ठीक है। चलिए सीधा चलते हैं सेंटेंस पर और वहीं से वाक्य को समझते हैं। बेटा आई के साथ हमेशा एम का प्रयोग किया जाता है, जैसा कि आप लोग जानते होंगे, ठीक है। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि आई के साथ हमेशा क्या होता है, आई के साथ एम का प्रयोग किया जाता है। यू वी दे के साथ क्या हो जाएगा, आर का प्रयोग किया जाएगा। जो भी प्लूरल नंबर होंगे उनके साथ किसका प्रयोग किया जाएगा, आर का। और जो सिंगुलर नंबर एक वचन होंगे उनके साथ किसका प्रयोग किया जाएगा, इज का। जैसे ही सी इट या कोई नाम होगा, कोई एक वस्तु होगा तो उसके साथ क्या लगेगा, इज लगेगा। यू वी दे या एक से अधिक, मोर देन वन, ठीक है, प्लूरल होगा तो वहां पर किसका प्रयोग किया जाएगा, आर का प्रयोग किया जाएगा। क्लियर है। चलिए चलिए सेंटेंस पे चलते हैं। पहला सेंटेंस आपका कह रहा है, कह रहा है मैं एक विद्यार्थी हूँ, ठीक है। तो मैं मतलब आई, मैं मतलब आई, तो हो जाएगा आई, और आई के साथ क्या लगेगा, आई के साथ एम लगेगा। I am, मैं एक विद्यार्थी हूं, तो I am a student, ठीक है, मैं एक विद्यार्थी हूं तो I am a student हो जाएगा।
क्लियर है? दूसरा कह रहा अब देखो मैं मैं की बात कर रहा है, मैं मतलब फर्स्ट पर्सन, और फर्स्ट पर्सन कहता वक्ता खुद के बारे में बात करता है। फर्स्ट पर्सन में जो वक्ता होता है बेटा वो खुद के बारे में बात करता है, ठीक है। वक्ता किसके बारे में बात करेगा? खुद के बारे में। जो फर्स्ट पर्सन होता है, फर्स्ट पर्सन में जो वक्ता होता है वो खुद के बारे में बात करता है। देखो यहाँ पर फर्स्ट पर्सन है मैं, मैं अपने बारे में बात कर रहा है तो ये फर्स्ट पर्सन हो गया। मैं एक विद्यार्थी हूं तो आई एम अ स्टूडेंट, ठीक है। दूसरा कह रहा वह एक शिक्षक है, वह एक शिक्षक है तो वह का क्या होता है? ही होता है। ही, ही, ही के साथ क्या लगेगा? इज लगेगा। ही इज अ, और शिक्षक का क्या होता है बेटा? टीचर होता है, तो ही इज अ टीचर। वह क्या है? वह एक शिक्षक है। थर्ड पर्सन हो गया। वह क्या है? थर्ड पर्सन। जब बोलने वाला व्यक्ति दूसरे से किसी तीसरे की बात करता है, दूसरा व्यक्ति, बोलने वाला व्यक्ति दूसरे से कह रहा है कि वह एक शिक्षक है, तीसरे की बात कर रहा है। जो बोलने वाला व्यक्ति है वह किसी दूसरे व्यक्ति से किसी तीसरे के बारे में बात कर रहा है, समझ रहे हो ना। जैसे यहाँ पर दो आदमी हैं, ये इससे कह रहा है कि यह जो है यह क्या है? ये शिक्षक है। यह इससे कह रहा है कि यह क्या है? शिक्षक है। तो यह थर्ड पर्सन हो गया। थर्ड पर्सन के बारे में बात की जा रही है, इससे इसकी बात कर रहा है। यही कह रहा वह एक शिक्षक है, मतलब यह एक आदमी दूसरे आदमी से तीसरे आदमी की बात कर रहा है और बता रहा है कि वह क्या है, वह एक शिक्षक है। ठीक है भैया, चलिए आगे चलते हैं। कह रहा वे लोग खिलाड़ी हैं, तो वे हो गया प्लूरल हो गया। देखो third person plural, third person plural, वे लोग, ठीक है, तो वे लोग हो जाएगा दे, और दे के साथ आर, दे आर, और वे लोग होगा ना, प्लूरल आएगा तो यहाँ खिलाड़ी का प्लेयर्स हो जाएगा, दे आर प्लेयर्स हो जाए, प्लेयर नहीं होगा, प्लूरल है ना तो प्लेयर्स हो जाएगा। देखो समझो ना, वे लोग की बात कर रहा, वे लोग मतलब बहुत सारे लोग हैं, ठीक है, तो प्लूरल हो जाएगा ना, दे, दे, दे हो जाएगा, दे के साथ आर लगेगा, प्लूरल हो जाएगा, तो दे आर प्लेयर्स, वे लोग खिलाड़ी हैं। क्लियर है? चलिए अगला देखते हैं। कह रहा हम लोग क्या हैं? हम लोग विद्यार्थी हैं। अगला सेंटेंस है हम लोग विद्यार्थी हैं, ठीक है, तो we are, we are, we are और विद्यार्थी का स्टूडेंट्स, वी आर स्टूडेंट्स, ठीक है भैया, ये भी प्लूरल है, हम लोग की बात कर रहा है, बहुत सारे लोग, हम लोग, हम अकेले नहीं हैं, हम हैं, ठीक है, हम और भी लोग हैं, वी आर स्टूडेंट्स हो जाएगा, हम लोग क्या हैं? विद्यार्थी हैं। क्लियर है? चलिए, कह रहा तुम एक डॉक्टर हो, तो तुम एक डॉक्टर हो तो हो जाएगा you are a doctor, you are a doctor. तुम लोग नहीं कह रहा, केवल तुम कह रहा है। अगर तुम लोग होता तो यहाँ डॉक्टर्स हो जाता, हम लोग केवल होता हम विद्यार्थी हैं तो हो जाता वी आर स्टूडेंट। अगर ये कहता हम विद्यार्थी हैं, क्या कहता?
हम विद्यार्थी हैं तो लिख देते वी आर स्टूडेंट, ठीक है भैया। लेकिन ये कह रहा हम लोग विद्यार्थी हैं तो वी आर स्टूडेंट्स हो जाएगा। कह दे कि तुम लोग विद्यार्थी हो, तुम लोग विद्यार्थी हो, तुम लोग क्या हो, तुम लोग विद्यार्थी हो, तो हो जाएगा यू आर स्टूडेंट्स। समझ रहे हो? केवल तुम कहे, केवल कहे तुम विद्यार्थी हो तो यू आर स्टूडेंट हो जाएगा। बात क्लियर हो रही ना बच्चों, समझ में आ रहा है ना प्यारे बच्चों? तो इस तरीके से ही आपको क्या करना है, इसको आपको ऐसे ही रूल्स फॉलो करना है, बेसिक सीखना है, क्योंकि बेसिक ही मजबूत रहेगा बेटा, तभी आप पैराग्राफ, राइटिंग स्किल, हर एक चीज तभी आपके अंदर आ पाएगी। जब तक आपका बेसिक नहीं क्लियर रहेगा आपको आने वाला नहीं है। क्लियर है ना? तो अगला सेंटेंस है, कह रहा है कि वह मेरा सच्चा दोस्त है, वह मेरा सच्चा दोस्त है, तो वह का हो जाएगा ही, वह का क्या हो जाएगा ही, और ही के साथ इज, ही इज, और मेरा का माई। सच्चा दोस्त, सच्चा का होता है ट्रू, सच्चा का क्या होता है ट्रू, और दोस्त का फ्रेंड, ठीक है। He is my true friend, वह मेरा सच्चा दोस्त है। अगला है मेरा उत्तर सही है, तो मेरा का होता है माई और उत्तर का आंसर, तो माई आंसर इज, और सही का क्या होता है right, my answer is right, मेरा उत्तर क्या है सही है। अगला है तुम्हारा भाई बीमार है, तो तुम्हारा का होता है योर, तुम्हारा का क्या होता है योर, और भाई का ब्रदर, योर ब्रदर, तुम्हारा भाई क्या है इज, और बीमार का इल, तुम्हारा भाई बीमार है, योर ब्रदर इज इल। अगला है राम का दोस्त अनुपस्थित है। अब देखो राम का की के का प्रयोग हमने एक वीडियो इससे पहले डाला था, जब, जब भी काकी का प्रयोग करते हैं तो एपोस्ट्रोफी एस लगाते, तो राम को राम लिख दीजिए, ऐसे ऐसे कर दीजिए एपोस्ट्रोफी एस, ऐसे डॉट लगाकर एस लिख दीजिए, जिसका मतलब हो जाएगा राम का, और दोस्त का क्या होता है फ्रेंड, राम्स फ्रेंड, ठीक है, राम का दोस्त। क्लियर है भैया? इज, इज अनुपस्थित का होता है absent, Ram's friend is absent, Ram का दोस्त क्या है अनुपस्थित है, ठीक है। अगला भारत हमारा देश है, तो भारत का हो जाएगा इंडिया, इंडिया इज, और हमारा का क्या होता है अवर, हमारा का अवर, और देश का क्या हो जाएगा कंट्री, तो हो जाएगा India is our country. Clear है बच्चों? चलिए अगले चलते हैं। कह रहा है यह उन लोगों का घर है, यह उन लोगों का घर, तो यह का हो जाएगा दिस, दिस इज उन लोगों का हो जाएगा दियर, दिस इज दियर, और घर का क्या होता है house, this is their house, यह उन लोगों का घर है, दिस इज दियर हाउस, यह उन लोगों का घर है।
अगला, हम लोग मेहनती हैं तो हम लोग का हो जाएगा वी आर, हम वी आर लेबोरियस, लेबोरियस मेहनती का लेबोरियस लिख दीजिएगा, या हार्ड वर्किंग भी आप लोग क्या कर सकते हैं बच्चों, लिख सकते हैं। और हम लोग है ना, तो फार्मर के जगह पर आपको फार्मर्स लिखना होगा। ठीक है भैया, तो बस आज की क्लास यहीं तक है, फिर मिलते हैं क्लास नंबर अगली पर। हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, अच्छी लगी हो सब्सक्राइब करिए चैनल को। धन्यवाद।